दोस्तों, आज के इस वीडियो में मैं आपको बताऊंगा कि आप SBI PO 2023 के लिए अपना ऑनलाइन फॉर्म घर बैठे किस तरीके से भर सकते हैं। तो दोस्तों, वीडियो को ध्यान से देखिएगा। वीडियो में मैं आपको स्टेप बाय स्टेप बताऊंगा कि आप स्टेट बैंक ऑफ इंडिया के अंतर्गत प्रोबेशनरी ऑफिसर पीओ का ऑनलाइन फॉर्म किस तरीके से आप अपने मोबाइल से भर सकते हैं। तो नमस्कार दोस्तों, मेरा नाम है अशोक और आप सभी लोगों का मेरे यूट्यूब चैनल पर बहुत बहुत स्वागत है। तो चलिए दोस्तों शुरू करते हैं। यहाँ पर दोस्तों आपको IBPS की ये साइट खोलना है, यहाँ से फॉर्म फिलअप होता है। तो आपको वीडियो के नीचे डिस्क्रिप्शन बॉक्स में इसकी लिंक मिल जाएगी, वहाँ से आप अपना फॉर्म अप्लाई कर सकते हैं। तो दोस्तों आपको मैं फॉर्म भरने से पहले इसकी कुछ डिटेल्स बता देता हूँ, फिर फॉर्म फिल करके दिखाऊँगा। तो आप देख सकते हैं SBI State Bank of India की तरफ से ये ऑफिशियल नोटिफिकेशन है। तो यहाँ पर आपको ऑनलाइन रजिस्ट्रेशन सात नौ दो हज़ार तेईस से फॉर्म भरना स्टार्ट है। आप इसे सत्ताईस नौ दो हज़ार तेईस तक अप्लाई कर सकते हैं। यहाँ पर आपका phase one online preliminary examination नवंबर में होगा। तो यहाँ पर दोस्तों आपकी जो वैकेंसी की बात करें तो यहाँ पर कैटेगरी वाइज सारी वैकेंसीज दी हुई है। यहाँ पर करंट वैकेंसी एससी की 300, एसटी की 150, ओबीसी की 540 और ईडब्ल्यूएस की 200, जनरल की 810, टोटल 2000 पोस्ट हैं यहाँ पर। तो यहाँ पर दोस्तों आपको इसकी जो एलिजिबिलिटी क्राइटेरिया, यहाँ पर graduation in any discipline from recognise university, तो यहाँ पर आपको एनी ग्रेजुएशन होना ज़रूरी है पास, अगर आप फाइनल ईयर में हैं या लास्ट सेमेस्टर में हैं तो, और यहाँ पर आप तो भी आप यहाँ पर फॉर्म अप्लाई कर सकते हैं। यहाँ पर दोस्तों आपका इंटी इंटीग्रेटेड डुअल डिग्री तो है, यहाँ पर आपको इकतीस बारह दो हज़ार तेईस तक आपको कंप्लीट हो जाना चाहिए, तो भी आप यहाँ पर ये फॉर्म अप्लाई कर सकते हैं। यहाँ पर आपका जो एज लिमिट, यहाँ पर मिनिमम आपको 21 साल और मैक्सिमम 30 साल से ज़्यादा नहीं होना चाहिए। आपकी एज एक चार दो हज़ार तेईस को यहाँ पर काउंट की जाएगी। यहाँ पर दोस्तों जिसकी डेट ऑफ बर्थ है एक चार दो हज़ार दो से दो चार उन्नीस सौ तिरानवे के बीच में अगर आपकी डेट ऑफ बर्थ है तो आप इस फॉर्म को अप्लाई करने के लिए एलिजिबल रहेंगे। यहाँ पर किस कैटेगरी को कितना एज रिलैक्सेशन मिलेगा वो यहाँ पर चेकआउट कर सकते हैं। यहाँ पर दोस्तों फेज़ वन प्रीलिमिनरी एग्जामिनेशन, तो यहाँ पर जो आपका सिलेबस रहेगा आपको इंग्लिश लैंग्वेज के 30 क्वेश्चन आएंगे और यहाँ पर क्वांटिटेटिव एप्टीट्यूड के 35 और रीजनिंग एबिलिटी 35 नंबर, टोटल सौ अंक का पेपर होगा। आपका ड्यूरेशन एक घंटा रहेगा। यहाँ पर दोस्तों आपको एप्लीकेशन फ़ी की बात करें तो यहाँ पर एप्लीकेशन फ़ी सात सौ पचास रुपये general E W S O B C candidate को लगेगा और यहाँ पर नील दिखा रहा है S C S T P W B D candidate है तो आपके लिए फॉर्म भरना फ्री है। आप ऑल इंडिया से हैं तो आपके लिए ये फॉर्म फ्री है, आप फॉर्म अप्लाई कर सकते हैं। तो दोस्तों आपको फॉर्म भरने से पहले ये सारा नोटिफिकेशन चेकआउट कर लेना है। अगर आप एलिजिबल है तो फॉर्म अप्लाई कर सकते हैं। तो चलिए मैं आपको फॉर्म फिल करके दिखाता हूँ।
आपको click here for new registration इस वाले ऑप्शन पर क्लिक करेंगे, फिर आपके सामने यहाँ पर रजिस्ट्रेशन पेज ओपन हो जाएगा। तो दोस्तों यहाँ पर आपको फर्स्ट नेम, इस बॉक्स में आपको यहाँ पर फर्स्ट नेम डाल देना है। यहाँ पर दोस्तों फर्स्ट नेम डालेंगे, यहाँ पर फिर से आपको कंफर्म फर्स्ट नेम डाल देना है। यहाँ पर दोस्तों मिडिल नेम है तो डाल सकते हैं दोनों बॉक्स में। यहाँ पर लास्ट नेम डाल देना है इन दोनों बॉक्स में। उसके बाद में यहाँ पर आपको अपना वैलिड मोबाइल नंबर डाल देना है इन दोनों बॉक्स में। यहाँ पर आपको अपनी ईमेल आईडी डालना है और यहाँ पर डोमेन नेम यहाँ से सेलेक्ट करेंगे। उसके बाद में यहाँ पर दोस्तों दोनों में सेम ईमेल आईडी डालेंगे और यहाँ पर इस सिक्योरिटी क्वेश्चन कोड को यहाँ पर दोस्तों दोनों बॉक्स में सेम ईमेल आईडी डालेंगे, फुल ईमेल आईडी इसमें डालना है। ये कैप्चा कोड को इस बॉक्स में फिल करेंगे और सेव एंड नेक्स्ट करेंगे। अगली स्टेप आती है फोटोग्राफ और सिग्नेचर अपलोड करना। तो यहाँ पर फ़ोटो एंड सिग्नेचर इस पर क्लिक करके इसका साइज़ देख सकते हैं। चॉइस फाइल पर क्लिक करेंगे, अपना फ़ोटो और यहाँ पर सिग्नेचर अपलोड करेंगे। उसके बाद में इन दोनों डब्बों पर टिक करेंगे और यहाँ पर नेक्स्ट बटन पर क्लिक करेंगे। अगली स्टेप आती है यहाँ पर बेसिक डिटेल। तो यहाँ पर दोस्तों ध्यान से आपको देखना है, कोई भी गलती नहीं करना है। मैं स्टेप बाय स्टेप बता रहा हूँ। तो दोस्तों अभी तक आपने वीडियो को लाइक नहीं किया है तो लाइक करें और चैनल पर पहली बार हो तो चैनल को सब्सक्राइब करें, साथ ही बेल नोटिफिकेशन ऑल पर सेट रखें जिससे आगे भी आपको इससे रिलेटेड वीडियो मिल सके। तो यहाँ पर आपको कैटेगरी, आप S C, S T, O B C, general, E W S जिस कैटेगरी से हैं वो यहाँ पर सेलेक्ट करेंगे। उसके बाद में यहाँ पर दोस्तों इस बॉक्स में सब कास्ट का नाम डाल देंगे। यहाँ पर दोस्तों आपको I confirm I am possessing will EWS certificate issue annual income for finance year 2023 22-23। तो यहाँ पर आप अगर EWS से अप्लाई कर रहे हैं तो आपका भी 22-23 का होना चाहिए। उसके बाद में यहाँ पर दोस्तों आप 40% से ज़्यादा अबोव हैंडीकेप में आते हैं तो यस करेंगे और यहाँ पर अपने हैंडीकेप का प्रकार सेलेक्ट कर लेंगे। अगर नहीं आते हैं तो नो पर टिक कर देना है। यहाँ पर दोस्तों are you person with specified disability में अगर इसमें भी आते हैं तो यस करेंगे, नहीं तो आपको नो पर टिक कर देना है। दोस्तों आपको रिलीजन which you are belong, यहाँ पर आपको किस रिलीजन से बिलोंग करते हैं सेलेक्ट कर लेंगे। यहाँ पर दोस्तों माइनॉरिटी में आते हैं तो यस करेंगे, नहीं तो आपको नो पर टिक करना है। यहाँ पर आप एक्स सर्विसमैन में हैं तो यस करेंगे, नहीं तो आपको नो पर टिक कर देना है। यहाँ पर दोस्तों please mention the number of occasions on which you have applied examination probationary officers SBI। तो दोस्तों यहाँ पर आपने PO SBI का पहले यहाँ पर 18/4/2010 के बाद से कोई भी एग्ज़ाम दिया है तो यहाँ पर उसका नंबर डाल देंगे, 1 2 3 जितने भी दिए, अगर नहीं दिए हैं तो यहाँ पर 0 लिख देना है आपको, पहली बार दे रहे हैं तो। यहाँ पर दोस्तों आपको यहाँ पर do you have record of default repayment of loans, credit card dues and against CIBIL, तो यहाँ पर ये इसमें आते हैं, ड्यू है पेमेंट आपका तो यहाँ पर यस करेंगे, नहीं तो आपको नो पर टिक करना है। यहाँ पर दोस्तों आपको इस पर भी नो पर टिक करना है, अगर इस कैटेगरी में आते हैं तो आपको नो यस करना है। यहाँ पर employee of State Bank of India clerical cadre अगर है तो यस करेंगे, नहीं तो नो पर टिक करेंगे। यहाँ पर एम्प्लॉय आप ऑफिसर कैडर में हैं तो यस करेंगे, नहीं तो आपको नो पर टिक करना है। यहाँ पर भी आपको नहीं पर टिक कर देना है। इन सारे बॉक्स पर आपको यहाँ पर please sure are eligible to apply, तो यहाँ पर दोस्तों इन सब पर नो पर टिक कर देना है। अगर आप एम्प्लॉय है स्टेट बैंक ऑफ इंडिया में तो आप यस करके यहाँ पर उस, उसकी डिटेल्स दे सकते हैं। यहाँ पर दोस्तों पेन नंबर हो तो पेन नंबर भी दे सकते हैं। यहाँ पर फिर आपको state UT B centre of exam belong, तो आप किस यहाँ पर दोस्तों आप किस स्टेट से है अपना स्टेट सेलेक्ट करेंगे, वहाँ पर आपका एग्जामिनेशन सेंटर मिलेगा। यहाँ पर आपको एग्जामिनेशन सेंटर प्रीलिमिनरी एग्ज़ाम के लिए है ये, पहले अपना सिटी सेलेक्ट करेंगे, उसके बाद में यहाँ पर मेन एग्ज़ाम के लिए अपना स्टेट सेलेक्ट करेंगे और यहाँ पर अपनी सिटी सेलेक्ट कर लेंगे। यहाँ पर दोस्तों I confirm my name on this ID and application exactly match, आप जो फॉर्म में नाम डाल रहे हैं उस नाम का एक आईडी प्रूफ आपके पास में होना ज़रूरी है, अगर है तो इस डब्बे पर टिक कर देंगे। और इस लिस्ट में से आपके पास में passport, Aadhaar, PAN, driving licence, voter ID जो भी हो वो यहाँ पर सेलेक्ट करके उसका नंबर यहाँ पर डाल देंगे। यहाँ से दोस्तों आपको अपनी डेट ऑफ बर्थ सेलेक्ट कर लेना है और यहाँ पर आप जेंडर में मेल कैंडिडेट है, फीमेल कैंडिडेट सेलेक्ट करेंगे। यहाँ पर do you have twin brother sister, अगर आप जुड़वा भाई बहन हैं तो यस करके उसकी डिटेल्स दे सकते हैं, उसका नाम नहीं है तो नो पर टिक करना है। यहाँ पर आप मैरिड कैंडिडेट है या अनमैरिड सेलेक्ट करेंगे। यहाँ पर फादर्स फर्स्ट नेम आएगा इस बॉक्स में, यहाँ पर फादर्स मिडिल नेम और यहाँ पर फादर्स लास्ट नेम आएगा। यहाँ पर मदर्स फर्स्ट नेम, यहाँ पर मदर्स मिडिल नेम, यहाँ पर मदर्स लास्ट नेम आ जाएगा। उसके बाद में यहाँ पर एड्रेस फॉर करस्पॉन्डेंस, तो यहाँ पर एड्रेस वन टू थ्री में अपना फुल एड्रेस डालेंगे। यहाँ पर अपनी डिस्ट्रिक्ट का नाम डालेंगे, स्टेट सेलेक्ट कर लेंगे। यहाँ पर दोस्तों आपको पिन कोड, यहाँ पर आपको अपने एरिया का पिन कोड डाल देंगे। और अगर आपका same as address for correspondence, अगर आपका लोकल और परमानेंट एड्रेस दोनों सेम है तो इस डब्बे पर टिक कर देंगे। अगर अलग से देना चाहते हैं तो अलग से भी दे सकते हैं। उसके बाद में सेव एंड नेक्स्ट करेंगे। अगली स्टेप आती है एजुकेशनल क्वालिफिकेशन, तो यहाँ पर आपको अपनी जो क्वालिफिकेशन है आपको इकतीस बारह दो हज़ार तेईस तक आपके पास में होना ज़रूरी है, तो यहाँ पर सेलेक्ट करेंगे। यहाँ पर आप अपीयर्ड है तो भी आप यहाँ पर अप्लाई कर सकते हैं, फाइनल ईयर में है तो यहाँ पर पास है तो पास पर क्लिक करेंगे।
उसके बाद में यहाँ पर आपको डिग्री सब्जेक्ट, कौन से सब्जेक्ट से आप पास है वो सेलेक्ट करेंगे। यहाँ पर अपनी नेम ऑफ इंस्टीट्यूट या कॉलेज का नाम डालना है। यहाँ पर प्लेस ऑफ इंस्टीट्यूट कहाँ पर है उसका नाम डालेंगे। यहाँ पर डेट ऑफ पासिंग सेलेक्ट कर लेंगे। यहाँ पर दोस्तों परसेंटेज, आपके कितने परसेंटेज बने हैं वो यहाँ पर डालेंगे। उसके बाद में क्लास, कौन सी क्लास पास हुए हैं वो सेलेक्ट करेंगे। इसी प्रकार से यहाँ पर आपको इन, इन, इंटीग्रेटेड डुअल डिग्री की डिटेल्स आपको यहाँ पर दे देना है। आप पास्ड है या अपियरिंग और ये सारी डिटेल देंगे। यहाँ पर आपको अपनी पोस्ट ग्रेजुएशन है आपके पास में तो यहाँ पर अपनी पीजी की डिटेल सेलेक्ट करेंगे और अपनी पीजी की डिटेल्स भी यहाँ पर दे देना है आपको। उसके बाद में उसके बाद में यहाँ पर दोस्तों प्रोफेशनल क्वालिफिकेशन और अदर डिटेल्स, अगर आपके पास में ये डिटेल्स भी है अदर भी, तो आप यहाँ पर सारी डिटेल्स दे सकते हैं। उसके बाद में यहाँ पर दोस्तों आप S C S T O B C से हैं तो आपको यहाँ पर एग्ज़ाम के लिए प्री एग्ज़ाम ट्रेनिंग दी जाती है, तो आप यहाँ पर लेना चाहते हैं तो यस करके यहाँ पर अपना कौन से स्टेट में और कौन सी सिटी में चाहिए वो सेलेक्ट कर लेंगे। अगर नहीं दे लेना है तो आप नो पर टिक कर सकते हैं। उसके बाद में यहाँ पर दोस्तों आपको लैंग्वेज, यहाँ पर अपनी लोकल लैंग्वेज आपको हिंदी, इंग्लिश और ये तीनों लैंग्वेज आप चाहते हैं तो लिख सकते हैं। कंपलसरी एक लैंग्वेज है वो आपको लिखना है। उस पर दोस्तों रीड, राइट, स्पीक तीनों पर ये होना ज़रूरी है। सेकेंड लैंग्वेज, थर्ड लैंग्वेज भी आप दे सकते हैं। उसके बाद में सेव एंड नेक्स्ट करेंगे। और दोस्तों आपको एक बार प्रीव्यू चेकआउट कर लेना है कि आपने जो डिटेल्स डाली है सारी सही है। अगर ये है तो यहाँ पर आप I agree इस डब्बे पर टिक करेंगे और यहाँ पर I confirm that my name field mention application form exactly, तो यहाँ पर यस करेंगे। आपके पास में एक आईडी प्रूफ होना ज़रूरी है, आपने जो नाम डाला है एप्लीकेशन फॉर्म में उस नाम का, उस उसके बाद में कंप्लीट रजिस्ट्रेशन इस पर क्लिक करेंगे। दोस्तों अगली स्टेप आती है, यहाँ पर आपको अपना left thumb impression choice file पर क्लिक करके अपलोड करना है और यहाँ पर हेडर, यहाँ पर दोस्तों हेड राइटिंग डिक्लेरेशन आपको अब यहाँ पर अपलोड करना पड़ेगा। तो यहाँ पर इसका साइज और ये देख सकते हैं। तो दोस्तों आपको हेड राइटिंग में क्या लिखना है, दोस्तों यहाँ पर आपको हेड राइटिंग में आपको नोटिफिकेशन के पेज नंबर चार में यहाँ पर नीचे की साइड में जाना है। तो यहाँ पर आप ध्यानपूर्वक समझ लीजिएगा, ये लिखना पड़ेगा आपको। यहाँ पर आई, यहाँ पर नेम ऑफ the candidate, यहाँ पर डेट ऑफ बर्थ और यहाँ से एक दो तीन, यहाँ पर ये माइन इस तक, यहाँ से आई से लेकर यहाँ पर ये आपको तीनों लाइन एक वाइट पेपर पर उतार देना है और उसके बाद में उसको स्कैन करके यहाँ पर अपलोड करना है, जिसका साइज़ सौ के बी से अंदर में पचास से सौ के बी के बीच में होगा तो अपलोड हो जाएगा आसानी से। यहाँ पर ये कैप्चा को इस बॉक्स में फिल करेंगे, सेव एंड नेक्स्ट करेंगे।
तो दोस्तों यहाँ पर आप देख सकते हैं फाइनली फॉर्म सबमिट हो गया है। अगर आप S C S T physical handicap से आप फॉर्म भरेंगे तो आपकी फ़ीस नहीं लगेगी। अगर आपके फॉर्म की पेमेंट लग रही है तो आपको यहाँ पर अपने फॉर्म की फाइनली पेमेंट कर देना है। जैसे आपके फॉर्म की पेमेंट हो जाएगी तो आपका फाइनली फॉर्म सबमिट हो जाएगा। तो दोस्तों यहाँ पर प्रिंट एप्लीकेशन इस पर क्लिक करके इसका प्रिंट आउट निकाल के सेव करके अपने पास में रख लेना है। तो दोस्तों इस तरीके से आप S B I State Bank of India के अंतर्गत पीओ प्रोबेशनरी प्रोबेशनरी ऑफिसर 2023 के लिए अपना ऑनलाइन फॉर्म घर बैठे अपने मोबाइल से भर सकते हैं। दोस्तों वीडियो अच्छा लगे तो प्लीज़ लाइक कीजिएगा और अपने दोस्तों में शेयर कीजिएगा ताकि आपको इससे रिलेटेड आगे भी आपको वीडियो मिल सके। Thank you दोस्तों, धन्यवाद।